नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा छः विषय हिंदी इकाई पाँच धरती को महकाए का अभ्यास करेंगे, जो एक कविता है। इस काव्य में प्रकृति के तत्व फूल, सूरज, दीपक की बात कही गई है। फूल हमेशा मुस्कुराता रहता है। सूरज रोज अपना प्रकाश फैलाने का कार्य करता रहता है और दीपक खुद जलकर जगत को रोशनी देता है। हमें भी किसी भी परिस्थिति में प्रसन्नता से अपना काम करना चाहिए और धरती को ज़्यादा से ज़्यादा सुंदर बनाने की कोशिश करनी चाहिए। तो चलिए कविता की शुरुआत करते हैं। बगिया के फूलों को देखो, कैसे खुश खुश रहते हैं। आंधी हो पानी हो चाहे, सबको हंस हंस सहते हैं। सूरज की किरणों को देखो, रोज धरा पर आती है। अंधकार को दूर भगाकर सारा जग चमकाती है। समझौती देखते हैं। बगिया के फूलों को देखो, वे हमेशा कैसे खुश रहते हैं। चाहे आंधी हो या बारिश, वे हमेशा हंसकर उसे सहन करते रहते हैं। सूरज की किरणों को देखो, वे प्रतिदिन धरती पर आती है। वे रात के अंधेरे को दूर करके सारे संसार को प्रकाशित करती है। दीपक को देखो, कैसे यह हरदम जलता रहता है। अपना अंतर जला जलाकर रोशन जग को करता है। समझौती देखते हैं। दीपक को देखो, वह हरदम कैसे जलता रहता है। वह अपना हृदय जलाता है, लेकिन दुनिया को उजाला देता है, दुनिया को प्रकाश देता है। आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए, अच्छे सच्चे काम करें और सारी धरती को महकाए। समझौती देखते हैं। आओ हम भी इंसान बने और संसार में अपना नाम रोशन करें, अपना यश फैलाए। हम अच्छे अच्छे काम करें, हमारे अच्छे कामों से यह धरती सुंदर और सुगंधित बने।
बाल मित्रों, इकाई पाँच धरती को महकाए यहाँ पूर्ण होती है। इसके बाद के वीडियो में हम इकाई छः सुबह का अभ्यास करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।